Hi guys, welcome to Code Bashers. आज का हमारा क्वेश्चन है maximum absolute difference. हमें इस क्वेश्चन में एक array दे रखा है एन इंटीजर्स का। हमें मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी है फंक्शन एफ आई जे की। अब ये फंक्शन एफ आई जे है क्या? एफ आई जे जो है वो है maximum value of a i mod of a i minus a j plus mod of i minus j, where mod x denotes absolute value of x. इसमें हमें एक array दे रखा है और हमें उसमें से ऐसे ऐ, ऐसी वैल्यू फाइंड करनी है जो इस एक्सप्रेशन को मैक्सिमाइज करे, मतलब ए आई माइनस ए जे के मॉड को मैक्सिमाइज करे और आई माइनस जे के मॉड को भी मैक्सिमाइज करे। जैसे हमारे पास एग्जाम्पल दे रखा है वन थ्री माइनस वन, तो इसमें जो एफ वन वन होगा मतलब आई और जे सेम है, तो जब भी आई और जे सेम होंगे तो a of i minus a of j की वैल्यू हमेशा जीरो ही होगी और आई माइनस जे की वैल्यू भी हमेशा जीरो ही होगी, तो इसलिए हमारे पास यहाँ पे जीरो दे रखा है। और अगर ये डिफरेंट है जैसे one two, two one, one three, three one, two three, three two, तो इस केस में हमें फाइंड करना है। जैसे एक एग्जाम्पल से बता देता हूँ, जैसे जीरो और ये मतलब वन और टू पोजीशन है, तो इसमें मॉड वैल्यू होगी one minus three that is minus two और उसका मॉड होता है टू, तो टू तो हो गई इस एक्सप्रेशन की value a i mod of a i minus a j, और mod of i minus j की वैल्यू हो गई zero minus one that is one, तो टोटल आंसर हो गया थ्री। तो हमें ऐसे ही हर हर दो पोजीशन के लिए चेक करना है और जो भी उसमें से मैक्सिमाइज आंसर हमें दे दे इस पूरे एक्सप्रेशन का, तो हमें उस आंसर को प्रिंट कर देना है। सो अब हम इस क्वेश्चन की अप्रोच देख लेते हैं। हमें ये एक इनपुट array दे रखा है वन थ्री माइनस वन और हमें मैक्सिमाइज करना है इस एक्सप्रेशन को, that is mod of a i minus a j plus mod of i minus j. अब हमें इस एक्सप्रेशन को मैक्सिमाइज करना है। अब हम इस इस क्वेश्चन में हम मॉड की प्रॉपर्टी से यूज करेंगे। जैसे कि हमने प्रॉपर्टी ऑफ मॉड पढ़ी है कि मॉड ऑफ एक्स को हम जब हम मॉड हटाते हैं तो हम दो तरीके से लिख सकते हैं, एक तो माइनस एक्स लिख सकते हैं और एक प्लस एक्स लिख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हम इनके मॉड्स हटाएंगे, इन दोनों टर्म्स के दोनों टर्म्स के इंडिविजुअल टर्म्स के मॉड्स हटाएंगे और एक बार इसको प्लस लिखेंगे और एक बार इसको माइनस लिखेंगे हर टर्म को, तो हमारे पास टोटल चार कॉम्बिनेशन बनेंगे। देखते हैं, जब हमने मॉड हटा दिए तो हमारे पास टोटल चार कॉम्बिनेशन बने कि हम या तो दोनों टर्म्स को ऐड कर दें या एक टर्म को प्लस करके दूसरी टर्म को माइनस रखें, या फिर पहली टर्म को माइनस रखें और दूसरी टर्म को प्लस रखें, या फिर दोनों को ही माइनस रखें। तो ये हमारे पास दो कॉम्बिनेशन बन रहे हैं। तो अब जब हमने पहला कॉम्बिनेशन देखा, अब हमें हमें ये याद रखना है जब हमने मॉड खोल दिया है तो हमारे पास जो भी टर्म्स आई हैं हमें उन सबको मैक्सिमाइज करना है। हमें इसको भी मैक्सिमाइज करना है, हमें इसको भी मैक्सिमाइज करना है और हमें बाकी दो को ही मैक्सिमाइज करना है और जो भी इन चारों में से फाइनल आंसर हमें दे दे वो हमारा आंसर होगा। जैसे हमने पहले लिया प्लस प्लस, तो हमारे पास जो वैल्यू आई जब हमने सॉल्व करा इस इक्वेशन को तो हमारे पास ये आ गई a A of I plus I minus A of J plus A plus J. हमें अब इस पूरी टर्म को मैक्सिमाइज करना है। जब हमने एक को प्लस रखा दूसरे को माइनस रखा तो हमारे पास सॉल्व करके वैल्यू आ गई A of I minus I minus A of J minus J, तो हमारे पास ये वैल्यू आ गई। तो अब हमें इस वैल्यू को, इस पूरी वैल्यू को भी मैक्सिमाइज करना है। जब हमने पहले वाली को नेगेटिव रखा दूसरे वाली को प्लस रखा तो भी जब सॉल्व करने के बाद हमारे पास आया A of J minus J minus A of I minus I, तो, तो हमें इस टर्म को भी मैक्सिमाइज करना है। और जब दोनों को नेगेटिव रखा तो हमारे पास आया A of J plus J और A of I plus I, तो हमें इस टर्म को भी मैक्सिमाइज करना है। अब हमें चारों टर्म्स को मैक्सिमाइज करना है और जो भी आंसर, जो भी टर्म हमें मैक्सिमम आंसर दे दे वो हमारे पास फाइनल आंसर होगा। अब हमें जब हम गौर से देखें तो हमें दिखेगा कि जो पहली और लास्ट टर्म है, पहली और लास्ट टर्म हमारे पास सेम टर्म्स हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे A of I plus I minus A of J plus J कर रखा है, मतलब यहाँ पर अंदर वैल्यू सेम है और यहाँ पे बाहर वैल्यू सेम है। यहाँ पे आई और आई है, यहाँ पे जे और जे है। वैसे ही नीचे भी A of J of A of J plus J है और A of I plus I है। तो हमारी ये दो टर्म्स तो बिल्कुल सेम है, तो हम इन दोनों से कोई एक ही टर्म को एक ही टर्म कंसीडर करेंगे। तो सपोज करो हमने पहली वाली करी, हमने इसको डिस्कार्ड कर दिया। अब अब हम गौर से देखें तो सेकंड और थर्ड टर्म भी सेम है। हमारी A of I minus I minus A of J minus J है और तीसरी टर्म है A of J minus J minus A of I minus I. दोनों टर्म्स बिल्कुल सेम है, तो हम इन दोनों टर्म्स में से एक को ही लेंगे। तो हम ये वाली टर्म ले लेते हैं और इस वाली टर्म को डिस्कार्ड कर देते हैं। अब जो हमारे पास क्वेश्चन बचा है वो सिर्फ ये बचा है कि हम इन इन दो टर्म्स को मैक्सिमाइज करें अपने आप में और जो भी दोनों में से फाइनल मैक्सिमम आंसर हो उसको रिटर्न कर दें। अब देखते हैं एक बार, तो हमारे पास ये दो यूनिट टर्म्स आ गई, A of I plus I minus A of J plus J. वैसे ही दूसरी टर्म है A of J minus J minus A of I minus I. तो अब हमें इंडिविजुअल इन टर्म्स को मैक्सिमाइज करना है और दोनों में से मैक्सिमम आंसर रिटर्न करना है। अब हम ये देखते हैं कि हम इस टर्म को मैक्सिमाइज कैसे करें, इस पूरी टर्म को। अब ये पूरी टर्म मैक्सिमाइज तभी हो पाएगी जब हम इस पर्टिकुलर एलिमेंट को मैक्सिमाइज करेंगे और इस पर्टिकुलर एलिमेंट को मिनिमाइज करेंगे। ठीक है, जैसे हमने इस A of I plus I को तो मैक्सिमाइज करना है और वैसे ही A of J plus J को मिनिमाइज करना है। जब हम A of J plus J को मिनिमाइज कर देंगे तो जब हम A of I plus I में से माइनस करेंगे A of J plus J को, तो वो हमारे पास मैक्सिमम आंसर आएगा। तो हम अपने इस पहली टर्म को A of I plus I को हम मैक्स वन मान लेते हैं और A of J plus J को हम मिन वन मान लेते हैं। तो हम जब max one minus min one min one करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। ये टर्म हमारी मैक्सिमाइज होगी, ये टर्म हमारी मिनिमाइज होगी। जब इन दोनों को नेगेटिव जब हम दोनों को माइनस करेंगे तो हमारे पास एक आंसर आएगा। ठीक है, ये पहली टर्म का हो गया। अब हम दूसरी टर्म का देखते हैं। दूसरी टर्म हमारे पास है A of J minus J minus A of I minus I. इसमें भी हमें पहली टर्म को मैक्सिमाइज करना है और दूसरी टर्म को हमें मिनिमाइज करना है। जब हम मैक्स पहली टर्म को मैक्सिमाइज करके दूसरी टर्म को मिनिमाइज करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो हमारे पास मैक्सिमम आंसर आने की पॉसिबिलिटी है उसमें। तो हम अपने इस पहली टर्म पहली टर्म को हम मैक्स टू मान लेते हैं और दूसरी टर्म को मिन टू मान लेते हैं। जब max two minus min two करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा। हमसे हमारे पास एक आंसर इससे भी आ गया max one minus min one से भी, और एक आंसर इससे भी आ गया max two minus min two से भी। तो अब जो भी इन दोनों का मैक्सिमम आंसर है वो हमें रिटर्न करना है। ये हमारे पास max one minus min min one हो गया आंसर वन, और max two minus min two हो गया हमारे पास आंसर टू। तो अब इन दोनों में से जो भी मैक्सिमम आंसर होगा वो ही हमारा फाइनल आंसर होगा। तो हमें अब ये फाइनल आंसर रिटर्न कर देना है। ये थी इस पूरे क्वेश्चन की अप्रोच। अब हम code देखते हैं। हमने code में चार वेरिएबल ले लिए अपने, int max one, int min one, int max two और इंट मिन टू। अब हमें और एक वेरिएबल ले लिया फाइनल आंसर जो हमें रिटर्न करना है। अब हमें क्या करना था, हमें अपने मैक्स मैक्स वन और मैक्स टू को मैक्सिमाइज करना है और मिन वन और मिन टू को मिनिमाइज करना है। तो हमारा मैक्स वन क्या था, हमारा मैक्स वन था A of I plus I, हमारा मैक्स वन था। तो हमें अपने मैक्स वन को मैक्सिमाइज करना है, max of max one comma V of I plus I, और मिन वन को हमें मिनिमाइज करना है, min one min of min one comma, हमारा मिन वन क्या था, हमारा मिन वन था ए जे प्लस जे, मतलब हमें मैक्सिमाइज भी वी आई प्लस आई को करना है और मिनिमाइज भी वी आई प्लस आई को ही करना है। ये max one minus min one हमें आंसर वन दे देगा और हमें अब आंसर टू देखना है। उसके लिए हमें मैक्स टू चाहिए था। हमारा मैक्स टू क्या था, max of max two comma, हमारा मैक्स टू था A J minus J, means A J minus J हमारा मैक्स टू था। हमें इसको मैक्सिमाइज करना है, V of I minus I, ये हमारे हमें मैक्सिमाइज करना है और हमें मिनिमाइज क्या करना है, min two is equal to min of min two comma, हमें मिनिमाइज करना है A of I minus I को, means V of I minus I. मतलब हमने मैक्सिमाइज भी सेम टर्म्स और मिनिमाइज भी सेम टर्म को किया है, इसमें भी हमने मैक्सिमाइज भी सेम टर्म और मिनिमाइज भी सेम टर्म को करा है। इसमें हमने वी आई प्लस आई को मैक्सिमाइज किया था, इसमें हमने वी आई माइनस आई को मैक्सिमाइज करा है। तो हमें जो फाइनल आंसर होगा जो हमारा फाइनल आंसर होगा वो स्टोर आएगा max of max two minus min two comma max one minus min one. एक बार देख लेते हैं कि हमने इस पूरी टर्म को मैक्सिमाइज करने के लिए इस टर्म को, इस टर्म को मैक्सिमाइज करा है और इस टर्म को मिनिमाइज करा है, और हमारे पास एक आंसर आया है आंसर वन। और हमें इस, हमने इस टर्म को मैक्सिमाइज करने के लिए इस टर्म को मैक्सिमाइज करा है और इस टर्म को मिनिमाइज करा है और हमारे पास आंसर आया है टू। अब जब हम max one minus min one करेंगे तो आंसर वन आएगा और max two minus min two करेंगे तो आंसर टू आएगा। अब आंसर वन और आंसर टू में जो भी बड़ा होगा हमें वो रिटर्न कर देना है, तो हमने वो ही करा है। अब हम एक बार इसको रन करके देख लेते हैं। हमारे पास कस्टम टेस्ट से करेक्ट आंसर आ रहा है, एक बार सबमिट करके देख लेते हैं। तो हमारे पास ये पूरा आंसर करेक्ट आंसर है, सो हमारा ये क्वेश्चन बिल्कुल सही है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। Thank you.